ये शिवाले है जहां हर तरफ शिव ही शिव है काशी कॉरिडोर की तरह महाकाल कॉरिडोर है जहांके कंड कंड में शिव है मद्ध प्रदेश में 20 हेक्टेर में विस्तार ले रहा महाकाल परीसर उत्तर प्रदेश के काशी विश्वनाक कॉरिडोर से चार गुना बड़ा है प्रधनवंती नरेंद्र मोदी 11 अक्टूबर को महाकाल कॉरिडोर के पहले चरण का लोकारपन करेंगे महाकाल कॉरिडोर देश का पहला ऐसा धार्मिक केंपस से जो पौरानिक सरोवर रूद्र सागर के किनारे डेवलप हो रहा है शिव, शक्ती और दूसरे धार्मिक किस्सों से जुड़ी करी 200 मूर्तियां और मिूरल्स के द्वारा इसे सजाया गया है शर्धालू शिव की अंसुनी कथा यहां पर आकर जानेगे काशी विश्वनात कॉरिडोर का एरिया 5000 हेक्टेर है जबकि महाकाल कॉरिडोर का एरिया 2.82 हेक्टेर है काशी कॉरिडोर पर खर्चा 800 करोड आया था जबकि महाकाल कॉरिडोर पर खर्चा 793 करोड आ रहा है काशी कॉरिडोर 300 मीटर का कॉरिडोर है जबकि महाकाल कॉरिडोर 900 मीटर का कॉरिडोर है महाकाल कॉरिडोर काशी वेशुनात कॉरिडोर से 4 गुना बड़ा है जिसके पहले चरण का का करीब करीब पूरा हो चुका है महकाल कॉरिडोर के मुख्या द्वार से लेकर मंदिर के गेट तक 92 प्रतिमाय लगाई गई है सभी में QR कोड है जिसे स्कैन कर प्रतिमा के इतिहास को जाना जा सकेगा महकाल कॉरिडोर के बनाने में MP सरकार ने 421 करोड रुपे खर्च किये है केंदर ने यहाँ पर 271 करोड रुपे दिये है फ्रांस सरकार ने भी इसके निर्मान में 80 करोड रुपे दिये है जबकि 21 करोड रुपे मंदिर समीती ने खर्च किये है ये प्रोजेक्ट दो तरह से तस्वीर बदले का पहला दर्शन आसान होंगे दूसरा दर्शन के साथ लोग धार्मिक प्रेटन भी कर पाएंगे केंपस में घूमने ठहरने आराम करने से लेकर तमाम सुविधाएं होंगी महकार कॉरिडोर के लोकारपन पर उज्जैन में देव दिपावली जैसा माहौल होगा हर गली चौराहा सजेगा लेजर शो होंगे आतिश बाजी होगी इतना ही नहीं लोकारपन के साथ पांच लाग घरों तक धार्मिक पुस्तिका और प्रसाद भी पहुचाए जाएगा तो तयार हो जाएए महाकार कॉरिडोर को देखने के लिए जहां हर तरफ शेव, शक्ति और भगती न जराएगी उमीद है आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक और शेयर करिए कॉमेंट बॉक्स में जैश रीराम जरूर लिखें चैनल को सब्सक्राइब करिए नमस्कार